बॉलीवुड एक्ट्रेस Natasha स्टेनकोविक और भारतीय क्रिकेटर hardik pandya का तलाक होने जा रहा है। क्रिकेटर ने खुद इस खबर को कंफर्म किया है। पिछले कई दिनों से दोनों के अलगाव की खबरें आ रही थी। पोस्ट शेयर कर हार्दिक और नताशा ने लिखा, चार साल साथ रहने के बाद नताशा और मैंने आपसी सहमति से अलग होने का फैसला लिया है। हमने अपनी पूरी कोशिश की और इस रिश्ते को बचाने के लिए अपना सब कुछ लगा दिया, लेकिन अब हमें लगता है कि हम दोनों के लिए यही सही फैसला है। ये हमारे लिए बेहद मुश्किल फैसला था। साथ में बिताए खुशी के पल, आपस की रिस्पेक्ट और एक दूसरे का साथ, जो भी हमने साथ में बिताया और एंजॉय किया, एक फैमिली के तौर पर आगे बढ़े। हार्दिक ने साथ ही बताया कि बेटे अगस्त्य की देखभाल कौन करेगा। उन्होंने लिखा, हम अगस्त्य को अपनी जिंदगी में पाकर खुशकिस्मत हैं, जो हमेशा ऐसे ही हमारी जिंदगी का आधार रहेगा। बता दें, मंगलवार को नताशा सर्बिया में अपने पेरेंट्स के घर निकल गई थी। उन्होंने सोशल मीडिया पोस्ट कर इसकी जानकारी भी दी थी। डॉट नताशा इसके बाद मुंबई एयरपोर्ट पर स्पॉट हुई थी। नताशा के साथ बेटे अगस्त्य भी दिखे थे। स्टोरी पोस्ट कर नताशा ने लिखा था, ये साल का वो वक्त है। नताशा के इस कदम ने यूजर्स को भरोसा दिला दिया था कि कपल के बीच सब कुछ ठीक नहीं है। लंबे समय से चल रहे कयासों पर आखिरकार हार्दिक ने चुप्पी तोड़ी और तलाक कंफर्म कर दिया है।